हेलो दोस्तों, फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बताने वाला हूं, यदि आप भी बिहार से हो और है ना बिहार से ही बीएड करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। आप लोग इस वीडियो में पूरे बने रहना, है ना। यदि आप बिहार में किसी भी जिला से हो, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से, है ना, अगर आप बीएड करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो ये पेपर की कटिंग में दिया गया। चलो तो मैं इसको आपको पढ़ के समझाता हूँ कि आखिर इसमें दिए क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है बीएड कॉलेजों में नामांकन मई के पहले सप्ताह से होगा, ठीक है ना। तो आप लोगों ने भी यहाँ पे देख लिया बीएड कॉलेजों में नामांकन है ना कब से होगा, मई के पहले सप्ताह से ही हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे देखो क्या लिखा है, तो यहाँ पे लिखा है छत्तीस हजार सीटों पर है ना सूबे में होगा नामांकन। अर्थात बिहार में टोटल अगर हम लोग सीट की बात करें बीएड में तो छत्तीस हजार सीट है। कितना सीट है बच्चों?
मेरे भाई सीट है।
छत्तीस तो छत्तीस हजार सीट है, ठीक है ना। देखो और आगे क्या लिखा है, एक महीने तक आवेदन करने का मिलेगा मौका, है ना। आप लोग एक महीना तक क्या कर सकते हो, है ना, मतलब ऑनलाइन कर सकते हो, है ना, आवेदन कर सकते हो। चलिए अब देखिए यहाँ पे लाइन वाले हम लोग देखते हैं कि आखिर दिया क्या है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले लिखा है मिशन एडमिशन, ठीक है ना। पटना वरीय संवाददाता राज्य के बीएड कॉलेजों में दाखिले की प्रक्रिया है ना मई के पहले सप्ताह में शुरू हो जाएगी। देख सकते हो मई से स्टार्ट हो जाएगी। सोमवार को मिली जानकारी के अनुसार है ना इसकी तैयारी हो रही है। एक माह तक आवेदन का मौका मिलेगा, है ना, आप लोग ऑनलाइन कर सकते हो एक महीना तक, ठीक है। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय अर्थात एल एन एम यू, ठीक है ना, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी, ठीक है ना। दरभंगा को बीएड की प्रवेश परीक्षा कराने की जिम्मेदारी दी गई है, है ना। दरभंगा में क्या है, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी है, इनको ये काम दिया गया है कि एंट्रेंस करवाना है, ठीक है ना। एडमिशन लेने के लिए आपको क्या करना है, टेस्ट लिवाना है, ठीक है ना। इनकी जिम्मेदारी एल एन एम यू को सौंप दी गई है। विश्वविद्यालय की ओर से पूर्व में 9 अप्रैल से आवेदन के लिए तिथि निकाली गई थी, ठीक है ना, ऑनलाइन करने के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए, है ना, 9 अप्रैल से ही फॉर्म निकाली गई थी, लेकिन इस टाइम को है ना मतलब आगे बढ़ा दिया गया था। लेकिन एकाएक है ना आवेदन की प्रक्रिया पर रोक लगा दी गई थी। विश्वविद्यालय की ओर से प्रवेश परीक्षा है ना और आवेदन से संबंधित सभी तरह की जानकारी जल्द जारी की जाएगी। राज्य के लगभग साढ़े तीन सौ बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा ली जाएगी। तो बिहार में अगर हम लोग बात करें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेज मिला के तो समथिंग कितने कॉलेज है, साढ़े तीन सौ कॉलेज है, ठीक है ना, जिसमें है ना मतलब एडमिशन होगा बच्चों लोगों को बीएड के लिए। पटना सहित बिहार में बीएड में छत्तीस हजार से है ना सीटें, मतलब हम लोग पूरे बिहार में बात करें, पटना सहित बात करें तो समथिंग कितना सीट है मेरे भाई, तो छत्तीस हज़ार सीट है, ठीक है ना, जिसमें आप लोग का है ना एंट्रेंस के बाद ही एडमिशन हो पाएगा, ठीक है ना। देखो और आगे क्या लिखा है, सरकारी और निजी सभी कॉलेजों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा होनी है। आप है ना सरकारी में एडमिशन लोगे या फिर प्राइवेट में एडमिशन लोगे, आप लोग क्या करोगे, एंट्रेंस एग्जाम उत्तीर्ण कर पाओगे, है ना, उसके बाद ही आपका एडमिशन हो पाएगा। विश्वविद्यालय की ओर से निर्धारित कट ऑफ प्राप्त करने के बाद ही निजी और सरकारी है ना विद्यालयों मेधा सूची के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। आपको है ना जो कट ऑफ आएगा ना, अच्छा खासा कट ऑफ आएगा, तभी आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज मिल पाएगा, अन्यथा नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना।
वहीं राज्य के तेरह विश्वविद्यालय में नामांकन के लिए एक साथ प्रवेश परीक्षा हो गया ना, एक साथ ही एंट्रेंस एग्जाम आप लोग का होगा, ठीक है ना। चलिए, पिछली बार दाखिले के लिए एक लाख पचासी हजार है ना, पिछले साल एक लाख पचासी हजार परीक्षार्थियों ने आवेदन किया था, है ना। तो आप लोग समझ सकते हो पिछले साल मतलब इतना टीचर का वैकेंसी नहीं आया था, तब एक लाख पचासी हज़ार है ना फॉर्म गिरा हुआ था, ठीक है ना, लगभग मान लो समथिंग दो लाख के आसपास। उम्मीद है कि ज़्यादा आवेदन होगा और इस वर्ष आप लोग समझ सकते हो कितना भीड़ होगा ऑनलाइन में, कितना एडमिशन के लिए लोग मार करेंगे। बिहार में लगभग दो लाख शिक्षकों की नियुक्ति हो चुकी है। इस बार तीसरे चरण में है ना नब्बे हजार और नियुक्तियां होनी है। ऐसी स्थिति में आवेदन की संख्या बढ़ने की उम्मीद है, ठीक है। तो बच्चों आज की सेशन में मुझे इतना ही बताना था कि आपका जो है ना, अगर आप लोग वेट करना चाहते हो तो आप लोग का है ना मतलब सबसे पहले एंट्रेंस का फॉर्म भरना पड़ेगा और एंट्रेंस का फॉर्म इसी महीने में है ना, मई में आप लोग का भरा जाएगा, ठीक है। और इसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा, आपको वहाँ पे एंट्रेंस देना है। फिलहाल अभी तो बीएड का एंट्रेंस एग्जाम ऑफलाइन ही होता है, आपको ओएमआर पे एग्जाम दे देना है। फिर बहुत ही जल्दी है ना आपका आंसर की जारी कर दी जाएगी, आपका रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आ जाएगा, अगर आप पास मार्क रहेंगे आपका तो है ना काउंसलिंग के लिए आप लोग को ऑनलाइन कराना पड़ेगा। और काउंसलिंग में है ना अगर कट ऑफ आपका जितना नंबर आता है और उस हिसाब से आपको कॉलेज मिल जाएगी। फिर आपको वहाँ पर जाके क्या करना है, एडमिशन ले लेना है, ठीक है ना। और भी आपको अगर बेड संबंधित या डेट संबंधित अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप लोग वीडियो में मुझे कमेंट करके मुझे बताना। और साथ में अगर आप लोग चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो साथ ही वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय, टेक केयर।